दोस्तो अगर आप भी UPSC CSAT को लेके परसान हैं उस विसाय पे डिबेट करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए आज हम बात करने वाले हैं पाच philosophers जो CSAT के खिलाफ आर्ग्यू करेंगे और वो क्यों आर्ग्यू करेंगे वो बड़ा इंट्रेस्टिंग है वो देखने वाली बात है तो एक UPSC के नजरिये से और जनरल नजरिये से भी हमें CSAT के टॉपिक को देखना हैं दोस्तो मैं हूं संदीप सिंग और आज इस इं नहीं है वो आएगा जॉन रॉल्स की तरफ से जॉन रॉल्स का एक concept है equality of opportunity उनका कहने का मतलब है सबके पास fair chance होने चाहिए किसी भी काम में perform करने के लिए उनका यह कहना है कि CSAT जो है वो कहीं न कहीं undermine करता है equality of opportunity और जो fair assess है किसी position के लिए उसको और यह जो selection है यह bias है जो मानता है कि निया किसी भी institution का पहला virtue है उसका यह कहना है कि जो natural endowment होती है मतलब आप किस चखा पैदा होंगे किस घर में पैदा होंगे वो आप decide नहीं करते उसकी वज़ा से आपको बहुत सारे privileges मिल जाते है चाहे English language की काबिलियत है या कोई भी language हो कहीं न कहीं आपके culture से जुड़ी है और जो यह social contingent है मतलब social चीजों पर depend करते हैं और यह advantage की तरह काम नहीं करने चाहिए किसी और के उपर जहां पे opportunity की बात हो तो original language के जो लोग है उनको वो opportunity नहीं मिलती है तो कहीं न कहीं उनकी कोई गलती नहीं उनकी पढ़ाई में उनकी काबिलियत में बात करती है जो कि एक arbitrary factor है सिसेट अगर आप सैधानतिक level पर देखेंगे तो क्या measure करने की कोसिस कर रहा है वो खुद बहुत clear नहीं है तो उस विशाय पर एक language के debate पर हम कर सकते हैं fair chances के बारे में हम बाते कर सकते हैं फिर यह है कि सिसेट का जो तरीका है वो aptitude और critical thinking measure करने क होना चाहिए और वो ऐसे होना चाहिए कि linguistic neutral way में होना चाहिए कि जो भासा है वो बीच में नहीं आने चाहिए क्या भासा की काबिलियत यह define करती है कि कोई इंसाल कितना analytical है कितना critical thinking रखता है उसका aptitude कैसा है तो सिसेट के प्रती और सिसेट के जो particular math का part है उसके प्रती भी similar logic आएंगे कि कहने कहीं आप कुछ discipline वालों को priorities दे रहे हैं तो सबके पास fair chances नहीं हैं सबको अगर आप कोई भी race में दोडाते हैं तो किसी को अलग अलग देखा से थोड़ी दोडाएंगे मतलब एक initial position होने चीए ताकि चीज़ें fair हो पाएं अब आगे और बढ़ते हैं फि कुछ लोगों की capabilities और यह उन लोग को promote करता है जो particular culture में रहे हैं या उस तरह के रहे हैं तो arbitrary barrier यह create कर रहा है कुछ लोगों के लिए इसलिए problematic है उनके जो key arguments है वो देखने की कोसिस करेंगे कि जो cultural और educational context है वो save करता है लोगों की काबिलियत किसी भी इनसान के अंदर और ज सिर्फ वो बाते पता चलेंगे कि आप कुछ subject में कितने हैं वो भी subject अगर knowledge चेक करना है तो फिर वास्तों में वो aptitude नहीं है यह कहने का मतलब है और कहने है कि जो regional language में है जिनके cultural चीज़ें different है वो कहीं न कहीं C-set capture नहीं करता है मतलब C-set कुछ particular या कुछ particular zone को capture करने की को कोशिस करता है सब की काबिलेत capture करने की कोशिस नहीं करता इसका बहुत deep में अगर critic में जाएंगे तो एक simple example में आपको देता हूं कि C-set में किस तरह के पैसे से जाते हैं अगर वो पैसे से जाते हैं जिनको दिल्ली में बैठना वाला इंसान आसानी से समझ सकता है कि एक लो में रहने वाला इंसान है वो तो समझ जाएगा कि खेद की बात हो रही है डान की बात हो रही है फावडे की बात हो रही है क्या हो रही है उनकी thinking कैसे चल रही है लेकिन जो दिल्ली में लोग बैठे है उनके लिए difficult होगा क्योंकि इसमें cultural बहुत चीज़े हैं कोई cultural practice के उपर हो और तब assist करने की कोसिस करें तो ये कहने कहीं plural capabilities के बारे हैं बाते करेंगे और कहेंगे कि plural capabilities है तो हमें ऐसे format लाना चाहिए जिससे हमें multiple लोगों की different capabilities को भी measure कर पाएं उनके aptitude को समझ पाएं ये argument जो है है बमस का ये सबसे interesting argument है और इससे बहतरीन argument कोई नहीं है इ अगर आपको ये किसी के प्रति यूज करना है तो आप समझ लिजए कि आप bureaucracy के against भी argue कर सकते हैं इन general भी argue कर सकते हैं तो ये इस बात पर depend करता है उनका ए concept है communicative action का और deliberative democracy का communicative action क्या होता है एक ऐसा action जो consensus बनाने के बारे में है, deliberation के बारे में हो, dialogue के बारे में हो जहाँ अपने आपको सही साबित ना करने के बारे में हो, ये हो कि हम दोनों में से अपने opinion दखेंगे, देखते हैं open mind से कि कौन सही होता है, तो जहाँ पर communication की है, उस action के बारे में ये बाते करते हैं और ये defend करने की कोशिस करेंगे, इस सी set के against argue करने की कोशिस करेंगे, उनमें है क communicating action वो होता है कि जहाँ पर free exchange of reasons होता है, ताकि हम consensus बना सकें, और ये कहते हैं कि procedural rationality है, जहाँ पर सब लोग free हैं और equal partner हैं, और सब लोग claim कर सकते हैं अपने validity को truth के बारे में, वो एक सही processor होता है, ना कि एक instrumental rationality, instrumental rationality वो rationality होती है, जहाँ केवल खुद को सही साबित करना है एक particular तरीके से सही साबित करने के लिए होता है, अब आता है उनका core argument, है बरमास कहते हैं कि जो administrative capabilities होती है, उसमें ये जिमेदारी होती है उनकी, कि जो भी public deliberation है, उसमें वो कैसे better तरीके से handle कर पाते हैं, कैसे better argumentation कर पाते हैं, और कैसे एक mutual understanding create कर पाते हैं, किसी भी statement और लोगों के बीच में कुछ understanding बननी है, तो goal तो यही है ना, कि लोग भी आपकी बाते समझ पाएं, दोनों एक consensus बना पाएं, और फिर आगे बढ़ें, लेकिन क्या ये इस तरह के exam लेने के बाद possible होगा, जब आप एक ही तरह के लोग लेंगे, जो एक ही aptitude वाले लोग ह तो क्या वो deliberation को promote करेंगे, क्या वो एक alternate perspective जो है उसको promote करेंगे, ये score पे argument है, कि अगर आप एक ही तरह के test के माध्यम से लोगों को ले रहे हैं, जहां पे सिर्फ कुछ discipline के लोग आ रहे हैं, जिनका math सच्छा है या जिनकी English सच्छी है, तो क्या वो multiple perspective समझ पाएंगे, जि इनसे ना socio-economic तोर पे ना cultural तोर पे उन्होंने कभी relate करा है, ये बहुत ही problematic argument है, argument problematic नहीं है, बहुत ही अच्छी बात है जो सवाल खड़े कर रही है, कि किस तरह के लोग जो है बिरोक्रेसी में जा रहे हैं, ये बिरोक्रेसी की प्रती भी एक important argument हो सकता है, कि लोगतांतर मे क्या सबसे strongest part होता है, जो political executive होती है, उसे upper hand दिया गया है, वो वास्तविकता है, क्यों दिया गया है, क्योंकि वो लोगों के बीच में रहते हैं, लोग, popular sovereignty important है, बिरोक्रेसी एक tool है, वो इंड अपने आप में नहीं है, ये बाते हमें जितनी आसानी से जान लेंगे, वो सम उनकी बातों को उनको उस तरह से consensus बनाना, वो की होना चाहिए, ना कि किसी बिरोक्रेट के पास वो का बिलियत की वो सबको अपने इसाफ से डाला दे, तो ये बहुत ही important argument है, इस पे एक अलग से वीडियो बनाये जाएगा, अब आगे हम जब बात करते हैं, इसमें technical instrumental approach के ब बारे में बातें नहीं करेंगे, और policy, जो policy dilemma होते हैं, वो कहने कहीं communicative approach दिमान करते हैं, जहां पर आप सब के बारे में सोचें, सब की बातों को considerate करें, ये ना बोलें कि हम बहुत बड़े think tank है, तो हम बेतर सोच पा रहे हैं, लोग सोच ही नहीं पा रहे हैं, तो ये argument नह करता है conformity, कि ये test कहीं न कहीं, सिर्फ exam नहीं है, ये पार reflect करता है कि पार किनके पास है, कैसे लोग ये सिसेट फ्रेम कर रहे हैं, बाकी चीज़ें फ्रेम कर रहे हैं, उसके बारे हैं बाते करेगा, फिर एक similar argument आता है, नौम चॉम्सकी का, वो reinforce करता है पार structure, कि society में selection हो रहा है, सिसेट के माध्यम से जादा लोगों का मुखरजी नगर में selection नहीं हो रहा है, वो क्यों है, क्या बच्चे काबिलियत की कमी है, aptitude में difference है, या कुछ particular instrumental चीज़ें हैं, जहां पे एक जोन के लोग बहतर कर पा रहे हैं, क्योंकि उनके पास cultural capital भी था, अलग अलग करें, वो कहेंगे कि जो proficient है कुछ dominant languages में, उनको कहने कहें cultural capital मिल जाता है, इसमें excel करने के लिए, और CSAT reinforce करता है वो imbalance, जो existing hierarchies हैं, जो meritocracy, neutral assessment के नाम पे फैलाई जाती हैं, यह बहुत important है और इससे समझना है, फिर आगे हम neutral, जो standardized process है, वो कहने कि power structure को represent करेगा, reinforce करेगा, dominant territory यह इनके arguments हैं, दोसों CSAT में यह वीडियो बनाने का जो aim था, पूरी तोर पर यह नहीं था कि आप deliberation में नहीं जाएंगे, आप CSAT में सवाल कीजिए, debate कीजिए, इसके पक्ष में भी कुछ argument हो सकते हैं, उससे मैं refuse नहीं करता हूँ, लेकिन मेरी कहने का सिर्फ fake मतलब है कि अन्याय अगर कहीं भी है, तो अन्याय के लिए वह हमेंसा खत्रा है, तो अगर आपको लगता है कि यह चीज़ें सही नहीं हैं, तो आपको उसके खिलाफ आर्ग्यू करने के लिए क्या क्या argument से यह, वो इस वीडियो से आपको मिल सकते हैं, लगतार ऐसे वीडियो से आपक मैं लगतार ऐसे वीडियो आपके लिए लेके आतार होँगा, ऐसे डीब वीडियो जहां पर आपको आर्ग्यू करने में आसानी हो, जहां पर आपको political science समझने में आसानी हो, UPSC के लिए या किसी भी exam के लिए जिसके लिए आप तैयारी कर रहे हैं, इस वीडियो में इतना